असलाम लेकुम आज हम बात करने वाले हैं योगा फुर ओसीडी डेफिनेटली योगा में जो है वो ओसीडी का बिलकुल इलाज मौझूद है सबसे पहले सबसे पहले आपका जो है और मेरा जो है वो तुवक्कल होना चाहिए अल्लापाक पर जो मैं आपको योगा गाइड करने वाला हूँ आपने उसे प्रफॉर्म करना है कुछ ही वीग में आप बिलकुल ठीक हो जाएंगे आपको कोई भी OCD कोई भी mental compulsion जो है वो नहीं रहेगे तो मैं आपको suggest करना चाहूँगा वीडियो को देखते होई से perform करें और अगर आप चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe कर लें I'm just starting right now Assalamualaikum, welcome to Azim Yoga, this is me Azim, I am your fitness friend तो हम बात कर रहे थे Yoga for Obsession Compulsive Disorder सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कुछ चीज़े होती है वो absolute clear होने चाहिए बाज उकात हमें left or right के thought इसलिए आ रहे होते हैं यह हम confused इसलिए होते हैं क्योंकि हम clear नहीं होते हैं For example, एक बंदा जो driving सीक रहा है उसको थोड़ी से insecurity जरूर होगी और वो होनी भी चाहिए इहत्यातन के तौर पे एक बंदे को जो driver है जिसने proper driving करनी है उसको proper driving आनी चाहिए उसको traffic के rules का पता होना चाहिए then वो absolute clear हो जाएगा यानि कि आप भी relate कर पा रहे होंगे जो चीज़ आपको 100% आती है या उनका दिमाग भटकता है तो बिलकुल ठीक हो जागा तो आप इसको मेरसद perform करें सबसे पहला position जो है वो हम perform करने वाले हैं जिसका नाम है जी आनन्द मुद्रा ठीक है उसमें आपने इस तरह वह जरासन जो हमारी नमाज की अतायात की position होती है हमने उस तरह से बाढ़ जाना है हाथ हमने जो है ना वो इस तरह से पाओं पे रख लेने हैं इस तरह से ठीक है और थोड़ा सा हैप का वजन जो है वो पाओं पे आ जाएगा हम इसको जितनी देर चाहे परफॉर्म कर सकते हैं आप इसमें आपने एक और कुशिश करना है आफ तो इन्वाल देशन एज़ए आपने बिल्कुल स्रेट बैठ जाना है यू तेल बॉन शुड़ बेडी स्रेट नेक्ट वेडी स्रेट बाक वेडी स्रेट आपने अपने सा इसमें हृब फंफुलनेस को परफॉर्म करना है आपने इन्हेल करते हुए भी और इक्गयल करते हुए भी और इवास को सुनना है शोलेट्स प्रैक्टट इज मी को इसँडिटे है इन्हेल करते हैं रभशाएं जो दो one more breathing वेरी नाइस वेरी नाइस आपको इंस्टेंटली रिलाक्सेशन फील होगी अगर आपने जरूर इसको मेरे साथ प्रफॉर्म किया है देन हम प्रफॉर्म करेंगे जिसका नाम है जी नाड़ी शोदा यानिके नर्व को कंट्रोल करने वाला मुद्रा तो उसमें के करेंगे हमन आपके नर्व को रिलाक्स करने के लिए आपको काम करते हैं ठीक है इसका हमने बना लिया जी ग्यान मुद्रा तो इस तरह से आप अट लीस्ट फाइव टाइम नाग से इन्हेल लेफ नॉसल से और उसी से एक्जेल करें यू इंस्टेंटली गेट रिलीफ इंशाला घूज जोन फ़िलिगेघए हैं रिख आपके तो सटते हैं इसका नाम है भूरामरी ठीक है उसमें क्या हुता है अपनी हुमन भी जो मक्ही के आवाज होते हैं शहए कि मक्ही वो एक्जेल करते हूँ आपने नाक से निकालने ठीक है इन्हेल भी नाक से करेंगे और दन एक्जेल करते हुए साउंड निकालने और उसके साथ हमने कानों को बंद करना इस तरीके से थाम से और ये चार फिंगर से हमने उपर प्लेस करके इसको थोड़ा सा प्रेशर में रखने हैं तो कमस कम आप जो है वो करेंगे प्लेज करेंगे प्लेशर के रुब इस क्या में द्सक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्好 कि ए से subscribe ए स्ट्रूबॉ कि ए स्ट्रूबॉ है हुआ है हुआ है हुआ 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 वेरी नाइस एंड रिलाक्स आपको कानों में थोड़ा थोड़ा सा चुह है वो ठंड़क सी फील होगी और बॉड़ी में अच्छी सेंसेशन फील होगी रिलाक्सेशन फील होगी लास में जो है आप इन तीनों को परफॉर्म करने के बाद चाइल्ड पोस में आ जाएगा डैट इस वेरी रिलाक्सिंग वेरी एजी आप इस तरह से वजरासन में बैड़ गे और हाथ आपने अल दुवे फॉर्वर्ड रखे मात्य को जमीन पे लगा दिया बॉड़ी को वेलकुल ठीला चोड़ा नाक से नहेल किया मुसे एखेल करने अट लीस किसा प्रेष़ आपने लेते हुए नौमलर प्रोशन में उठके बैड़ जाना है चीक हो गया जी अच्छा तो आपने इन पोजिशन को perform करना है और ज़रूर अपने friend and family को ज़रूर शेर करना है क्योंकि आज कर हर दूसरे बंदे को mental compulsion का issue है वहम है anxiety है stress है अगर वो ये perform करेंगे तो बिलकुल ठीक हो जाएंगे और आपको और मुझे जो है वो दौाओं में याद रखें तो आप इनको ज़रूर perform कीजेगा अपना कीमती feedback ज़रूर हमें comment box में दीजेगा अगर आपको वीडियो पसान रही हो तो वीडियो को like कर दें और अगर आप चैनल पे नई है तो चैनल को subscribe कर दें अपना बहुत सारा ख्याल ने कीगा वीडियो देखने के बह अशुब्या आला हाफज